हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sarkari Babu. Friend, railway group D भर्ती परीक्षा में आपका हार्दिक स्वागत है। Rrb Group D 2022 के रिगार्डिंग में हम बात करने वाले हैं। आरआरबी का जो मेडिकल स्टैंडर्ड था वो इस बार बढ़ा दिया गया है। 2018 में मेडिकल स्टैंडर्ड क्या था आरआरसी का, और आ, इस बार 2019 की जो वैकेंसी है उसके रिगार्डिंग में आरआरसी ने अपना मेडिकल का स्टैंडर्ड कैंडिडेट्स के लिए बढ़ा दिया है। तो क्या C1 और C2 वाले जो कैंडिडेट हैं मेडिकल स्टैंडर्ड जिनका C1 और C2 है उनको क्या नौकरी नहीं मिल पाएगी? तो जानेंगे पूरी ही बेसिक डिटेल को और किस पोस्ट पर कौन सा मेडिकल अब होने वाला है, पहले कौन सा था 2018 में और 2019 में कौन सा है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण सूचना है जो कि आप लोग सभी कैंडिडेट्स को बहुत अच्छी तरीके से जान लेनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, जिससे आपको रेलवे भर्ती की पल पल की ऑफिशियल अपडेट मिलती रहे। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने दोनों ही पैरामीटर्स को ले लिया है। 2018 मेडिकल के लिए जो पैरामीटर्स दे दिए गए थे या जो इंस्ट्रक्शन दिए गए थे मेडिकल के लिए वो भी मैंने ले रखा है। यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे वर्सेस कि 2018 वर्सेस आपका 2019 में क्या मेडिकल स्टैंडर्ड में चेंजेस हुए हैं, क्या-क्या अब न्यू रूल्स अप्लाई हो गए हैं, रिवाइज्ड क्या-क्या हुआ है, तो ये सारी बेसिक डिटेल पर बात करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि हेल्पर जो वर्ड था उसको हटाकर अब आपका असिस्टेंट कर दिया गया है यहाँ पे। तो ये सबसे मेन बदलाव है जो कि 2019 के मेडिकल स्टैंडर्ड में हम देख रहे हैं। जो डेजिग्नेशन है उसमें भी हम देख रहे हैं, पहले के डेजिग्नेशन में हेल्पर लिखा हुआ आता था और इस बार जो है वो आपका असिस्टेंट लिखा हुआ आ रहा है। तो यहाँ पे ये घबराने की चीज़ नहीं है कि हेल्पर क्या चीज़ है और असिस्टेंट क्या चीज़ है, दोनों सेम चीज़ें हैं। अब बात करते हैं असिस्टेंट वर्कशॉप। तो असिस्टेंट वर्कशॉप यानी आपका असिस्टेंट वर्कशॉप की जो भी इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और डीजल और आपका electrical assistant, loco pilot, sorry assistant T T L and A C यानी ट्रेन लाइटिंग एंड एसी वाला जो वर्कशॉप है वो भी इसके अंडर में आता है। तो ये सारे डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिकल में चले जाते हैं। आपका कुछ डिपार्टमेंट आपके मैकेनिकल के हैं और कुछ आपके सिविल इंजीनियरिंग में चले जाते हैं। तो इंजीनियरिंग वाले जो वो हैं उनके लिए क्या मेडिकल स्टैंडर्ड है, तो ये सारी चीज़ें देख लेते हैं। जैसे असिस्टेंट यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अठारह में इलेक्ट्रिकल के लिए वर्कशॉप में जो हेल्पर के लिए मांगा गया था मेडिकल स्टैंडर्ड वो C1 था। तो फ्रेंड यहाँ पे जो असिस्टेंट के लिए मांगा गया है वो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि बी वन का मेडिकल स्टैंडर्ड जो है वो कंपलसरी कर दिया गया है। सिर्फ असिस्टेंट वर्कशॉप की अगर बात की जाए आपकी इंजीनियरिंग फील्ड में, तो जो भी इंजीनियरिंग फील्ड में आएगा आपका C1 कैटेगरी से 2019 में सिर्फ एक ही पोस्ट है जिसमें आपका C1 का स्टैंडर्ड जो है वो मांगा गया है। बाकी सब में आपका चेंजेस यहाँ पे हो गए हैं, जबकि 2018 में बहुत सारी पोस्ट के लिए आपका C1 और C2 भी मांगा गया था। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही पोस्ट है 2019 में assistant workshop, sorry assistant works के लिए, जिसमें आपका C1 कैटेगरी है, बाकी के लिए नहीं है। तो काफ़ी चेंजेस अब हो चुके हैं। जैसे कि पहले आप देखेंगे हेल्पर ब्रिज वाले जो कैंडिडेट्स थे जिन्होंने भरा था वहाँ पे बी टू था, और यहाँ पे अगर असिस्टेंट ब्रिज के लिए देखेंगे तो बी वन यहाँ पे मांगा गया है। थोड़ा सा यहाँ पे ये आपको साफ नज़र नहीं आ रहा होगा तो मैं आपको बताता चलता हूँ कि अगर इसको मैं आपको साथ ही साथ में बताता चल रहा हूँ। तो ब्रिज वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए मैंने बता दिया है आपको। जैसे हेल्पर, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो पोस्ट हैं वो मर्ज भी कर दी गई हैं। जैसे पहले असिस्टेंट या हेल्पर कह सकते हैं कि 2018 में हेल्पर ट्रेन एंड लाइटिंग वाली जो पोस्ट थी उसको अलग कर दिया गया था, हेल्पर एसी वाली जो पोस्ट थी उसको अलग कर दिया गया था। अब यहाँ पे इंक्लूड कर दिया गया है कि assistant train lighting TL and AC के लिए आपका बी वन स्टैंडर्ड मांगा गया है। वहीं पे आपका इसमें जो स्टैंडर्ड मांगा गया था वो आपका C1 था। हेल्पर एस एन टी के लिए आपका बी टू था जो कि यहाँ पे सेम है, बी वन कर दिया गया। हेल्पर सिग्नल के लिए आपका पहले बी टू था, अब बी वन कर दिया गया है। तो यहाँ पे इस तरीके से सारा कंपैरिजन दे रखा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इस चीज़ को आप लोग मिला लीजिएगा कि 2019 में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं यहाँ से। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो कि आपका बहुत सिलेक्शन में हेल्प करने वाली हैं कि अगर आपके मान लीजिए 100 आउट ऑफ 100 भी मार्क्स अगर आ जाते हैं और आपका सिलेक्शन हो जाता है, मेडिकल फिट हो जाते हैं, सॉरी पीईटी आप क्वालिफाई कर लेते हैं, सीबीटी वन आप क्वालिफाई कर लेते हैं और पीईटी भी क्वालिफाई कर लेते हैं, आपका डीवी भी एकदम क्लियर हो जाता है। अगर मेडिकल में आपका आपने जो पोस्ट प्रेफरेंस दिया है उसमें अगर आपका मेडिकल स्टैंडर्ड अगर मान लीजिए सारी पोस्ट आपने अप्लाई की हैं, मान लीजिए कि आपने 10 पोस्ट टोटल अप्लाई की हैं 10 सीरियल नंबर से, और उन सभी का मेडिकल स्टैंडर्ड आपका बी वन और ए टू ए वन इस तरीके से है, लेकिन आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड आया है वो C1 आया है, तो आपको जॉब यहाँ से नहीं मिलेगी। तो इस बात पे भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि आपको अपना मेडिकल स्टैंडर्ड भी देख लेना है, यहाँ से कि चेक कर लेना है कि किस तरीके से आपको तैयारी आगे करनी है। तो फ्रेंड ये थी अब तक की अपडेट जो कि ग्रुप डी वाले कैंडिडेट्स के लिए ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो देना ज़रूरी था। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों का शेयर कर दीजिएगा। किसी दोस्त का कोई क्वेश्चन क्वारी हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट।